जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज हम बनाएंगे बहुत ही सिंपल तरीके से कद्दू और chana dal ki sabji. क्या है ना, kaddu ki sabji ज़्यादातर लोगों को पसंद नहीं आती है, बट यदि आप इस तरह से chana dal के साथ बनाएंगे तो यकीन मानिए आप हफ्ते में इसे दो तीन बार बनाकर खाएंगे। यहाँ पर मैंने ½ cup इतनी chana dal ली थी, जिसे मैंने एक घंटे तक पानी में भिगो के रखा हुआ है। chana dal में से पानी निकाल लेंगे और इसे हम Pressure cooker में ऐड करेंगे। अब इसमें हमें 200 ग्राम इतने कद्दू के पीसेस ऐड करने हैं। दो पके हुए टमाटर डालेंगे और दो हरी मिर्च, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक लौंग ऐड करते हैं। एक छोटा चम्मच इसमें हमें किसा हुआ अदरक है ऐड करना है। आधा छोटा चम्मच लाल मिर्चों का पाउडर, पाव चम्मच इसमें हम हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच इसमें धनिया पाउडर जाएगा, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर, स्वादानुसार इसमें नमक ऐड करते हैं। एक cup इतना हम इसमें पानी डालेंगे और अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। बस एक चम्मच इतना तेल डाल रही हूँ। चलिए अब इसके ऊपर ढक्कन लगा लेते हैं और दो सीटी आने तक हमें इसे प्रेशर कुक करना है। दोस्तों, जब भी आप Pressure cooker में दाल बनाएं ना, तो पहले 30 मिनट उसे भिगो के रखें, जिससे कि क्या होता है, Pressure cooker में वो जो दाल रहती है ना, वो दाल फटती नहीं है, तो वो अच्छे से गल जाती है और इससे हमें एसिडिटी भी नहीं होती है। दो सीटी होने के बाद मैंने चूल्हे को बंद कर लिया है। जब इसमें से प्रेशर रिलीज़ हो जाए तभी हम ढक्कन को ओपन करेंगे। अब इसे अच्छे से स्टर करते हैं। कद्दू और दाल अच्छे से पक चुके हैं। अब जो टमाटर दिख रहे हैं आपको, तो इसका जो छिलका है ना, उसे हम निकाल लेंगे, या फिर आप इसे ऐसे भी रख सकते हैं, बट इसका मैं छिलका निकाल रही हूँ। इसे हम अब थोड़ा गाढ़ा होने तक मध्यम आंच पर रखते हैं पकाने के लिए, जिससे सब्ज़ी है वो थोड़ी गाढ़ी बन जाए, क्योंकि हमने इसमें सारे मसाले और नमक पहले ही ऐड किया हुआ है। अब इसके ऊपर हम तड़का देंगे। सो पैन में दो चम्मच इतना घी ऐड करते हैं। घी गर्म होने के बाद इसमें आधा चम्मच इतनी राई जाएगी। राई तड़कने के बाद इसमें पाव चम्मच इतना ज़ीरा, थोड़ी सी यहाँ पर मैं साबुत मेथी डाल रही हूँ, दो सूखी लाल मिर्च, वन एट टीस्पून Hing powder, कड़ी पत्ता ऐड करते हैं। बस पाव चम्मच इतनी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, बहुत ही अच्छा कलर आता है। तो बस यहाँ पर तड़का तैयार हो चुका है, तो इसे हम फ़ौरन ही हमारे सब्ज़ी में ऐड करते हैं। ऊपर से बारीक कटे हुए धनिया के पत्ते डालेंगे और बस इसे अच्छे से मिक्स करते हैं। यहाँ पर मैं पाव चम्मच इतना गुड़ है वो ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा नमक और जाएगा क्योंकि मैंने टेस्ट किया था, नमक थोड़ा सा कम था। तो इसे अच्छे से स्टर करते हैं और बस दो मिनट के लिए इसे और पकाएंगे। तो बस यहाँ पर कद्दू और chana dal की बहुत ही बढ़िया सी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। तो फटाफट इसे सर्व करते हैं। गर्मा गर्म चावल के साथ खाइएगा, आपको बहुत ही अच्छी लगेगी ये सब्ज़ी। आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे ज़रूर ट्राई करिए। फिर मिलती हूँ और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप घर का खाइएगा और अपना ख्याल रखिए।